अस्सलाम वालेकुम, welcome to yaskitchen. आज हम बनाएंगे rabdi जो बहुत ही टेस्टी होती है। lacchedar rabdi बनाकर हम घर पर ही रेडी कर लेंगे। ऐसे आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। यहाँ पर मैंने दो लीटर दूध गर्म होने के लिए हाई फ्लेम पर रख दिया है। हम इसे अच्छी तरह से पहले गर्म कर लेंगे हाई फ्लेम पर ही। उसके बाद हम इसका फ्लेम को मीडियम पर कर देंगे। बीच बीच में आप इसे हिलाते रहें। ये देखें, फर्स्ट बॉयल आ चुका है। अब हम यहाँ पर फ्लेम को मीडियम कर देंगे। देखिए, जब भी आप rabdi बनाएं तो खुला बर्तन का यूज़ करें ताकि इसके लच्छे अच्छी तरह से निकल कर आएँ। ये देखें, इस तरह के एक थिन सी लेयर आ रही है। तब हम इसे साइड में करते जाएंगे। देखिए, और बीच में इस तरह से हिलाते जाएं ताकि बॉटम में स्टिक ना हो। मीडियम टू लो फ्लेम पर ही हमें दूध को पकाना है और इसे छोड़ देना है इस तरह से कि ताकि इसके ऊपर मलाई जम जाए। ये देखें, एक थिन सी लेयर आ गई है। अब हम इसे साइड में करते जाएंगे। इसी तरह से हमें करते जाना है और सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट तक हमें दूध को सारा जुरा देना है। ठीक है, ये देखें, इस तरह से मलाई को लगाते जाएं तो ही हमारे जो lacchedar rabdi बनकर रेडी होगी। ठीक है, इसी तरह से हम करते जाएंगे और थोड़ा सा इसे बीच में हिलाते जाएंगे। ये देखें, थोड़ा सा टाइम लगता है ये करने के लिए। ये देखें, लच्छे हमारे अच्छे से आ चुके हैं rabdi के। देखें, जो दूध है आधे से ज़्यादा डिक्रीज़ हो गया है। ये देखें, बहुत ही मज़ेदार सी rabdi बनकर रेडी हो जाती है। ये देखें, जो रेसिपी है ये थोड़ा सा टाइम लेती है। पहले भी हमने rabdi की रेसिपी अपलोड की थी, rasmalai में भी rabdi की रेसिपी है और shahi takda में भी है। वो थोड़ी सी अलग रेसिपी है, उसमें हमने खोआ ऐड किया था। ये सिर्फ हम दूध से ही बना रहे हैं। अब हम यहाँ पर शुगर पाउडर का यूज़ कर रही हूँ मैं, क्वार्टर कप, और मिल्क पाउडर क्वार्टर कप। इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे ताकि लम्स ना पड़े मिल्क पाउडर के। ठीक है, और जो ये rabdi है थोड़ी सी थिक हो जाए। ये देखें, इसमें लम्स नहीं आए हैं। अच्छी तरह से इसे हिलाते रहें। और एक पिंच मैंने यहाँ पर सेफ्रॉन ऐड किया है। अगर आप चाहें तो करें, वरना स्किप कर दें। इससे बहुत ही अच्छा एक फ्लेवर आता है rabdi में। अगर आप चाहें तो थोड़ा सा येलो कलर भी ऐड कर सकते हैं। थोड़े मैंने यहाँ पर पिस्ता और बादाम को चॉप कर कर इसमें ऐड कर लिया है। थोड़ी सी गार्निशिंग के लिए रख लिया है।
देखें, इससे भी अब हम यहाँ पर फ्लेम को ऑफ कर देंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे रूम टेम्परेचर पर ही। उसके बाद हम इसके लच्छे निकालेंगे। ये देखें 15 मिनट्स हो चुके हैं। मैंने यहाँ पर एक शार्प सा स्पून ले लिया है। देखें बहुत ही थिक हो गए हैं ये लच्छे। ये देखें कितना yummy लग रहा है। lacchedar rabdi हमारी बनकर रेडी हो गई है। इसी तरह से आप सारे लच्छों को निकाल लें। बहुत ही मज़ेदार होती है ये rabdi. ऑलरेडी हमने rasmalai में जो rabdi बनाया था वो अलग टाइप की थी और ये अलग टाइप की है। देखिए lacchedar rabdi हमारी बनकर रेडी हो गई है। इस तरह से आप अच्छे से मिक्स कर लें इसके अंदर और इस तरह से पीसेस कर लें ताकि पीसेस बहुत ही बड़े हैं। ठीक है, छोटे छोटे पीसेस कर लें और इसे टू आवर्स के लिए रेफ्रिजरेटर में रख दें ताकि ये ठंडी हो जाए और ठंडा ठंडा हम इसे सर्व कर सकें। ठंडी होकर ये और भी थिक हो जाएगी। ये देखें टू आवर्स हो चुके हैं। ज़बरदस्त सी डिलीशियस lacchedar rabdi हमारी बनकर रेडी हो गई हैं। इसे ठंडा ठंडा आप सर्व करें, बहुत ही टेस्टी होती हैं। स्पेशल ओकेजन पर आप इसे बनाएं और स्पेशल फील कराएं घर वालों को। ये देखें बहुत ही yummy सी और lacchedar rabdi बहुत ही टेस्टी होती हैं। एक बार तो इसे ज़रूर ट्राई करें, आप सबकी ये फेवरेट हो जाएगी। लाइक करें मेरे वीडियो को, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और ज़्यादा से ज़्यादा इसे फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को ग्रो करने के लिए प्लीज़ मुझे सपोर्ट करें। Thanks for watching.